रोस के वही रूटी और दाल चावल खाके मैं तो बहुत बहुत हो चुकी हूँ चलिए आज मैं बनाने वाले हूँ चोकुले चूकि बहुत ही सिंपल रसपी है बहुत ही तेशती रसपी है बेना किसी दरी के शुरू करते हैं कर रेसिप्ली की ही तो यहांपे देखिए दार नारियल और ह्याँ नारियल और हरेमेज, प्याज, टमाटर, करीपत्ता और खुब सारी दनिया ही रखा है चोटित रिड़ी कर देते हैं इसके नहीं जाने कड़ाई पर तेल डाल दिया है तेल गरम उछटा है और डालूंगे यहाँ पर वन टीस्पून राय ताँ डाल जीरा पर प्यास डाल देती हूं अब मैं आपे हर्मिश डाल देती हूँ अब मैं आपे अध्रा का पेस्ट डाल देती हूँ अब मैं आपे लसन का पेस्ट डाल देती हूँ कड़ी पतर आल देंगे इन्हें से मिक्स करके ले लेंगे अब मैं आपे इसके दर नान्रे डाल देती हूँ अब मैं आप इसके इंदर हीम डाल देती हूं अच्छी से फ्राइब हो रहे हैं अब मैं आप एंड में तमाटर डाल देती हूं अब मैं आप रावर्य शेंख्रा नमस नॉर्मल नमस भी चलेगा है अब मैं इसके आप मिस्ट कर लिए लेकर हमक साच के नशार गी राली ताब मैं यहां पे ठोड़े तरी पका लेती हूं इसको दस कि यह दके इसको मैंने कुछ कर लिया था आप मसाले हमारे ठेल खोड़ रहे हैं अब में ऐपर डाल रूती हूँ चुझा सेहां जाली और सेहां पर द्ली सब्सक्राइद 9ap अभ में पे चना के दाल डाल दे थी हूँ जो मेंने भाई ले लिए ली ंज के दाल के इंदर मैंने क्या क्या थक्ति होड़ी सी कमत दाला हाँ और साथ के नुसार चुंप करके दे नहीं देर पैं जाल के Something सब वंटिक नमग का यूत कम करूं कि मैंने दाल केंडर भी नमग का यूस किया हुआ है फोदा साइक्स्टा में जुदम जूते के नमग को तब हम दोगे याई तक फिसके नमग नमग के नमग ज़ान डखिक कि नमग यहां पर थोड़ा से तोड़के लें लेकिए अब पर इसे अच्छे बेल्के लेती हूं। साइस जूस्माही रखना है याला पतल आया मूटा नहीं करना है। सेका रहे हैं कि इस देख सकते हैं आपको दिखा रहरे हूं की हम पर रहे उना है चाको को सकते हैं हर tää रोटो कट रहा है आप देख सकते हैं अब यहां पे जमाई सब्जी पकरिए ना मैं इसको राल देती हूं अब मैं हमें थोड़ा साथ साथ से ब्लुकुल से मिक्स करना आ है यह अगर चाहे तो और बीट ढाल सकते हैं तरहें मैं आप सिर्फ एक राल रहा हूं अब यहां पर देखिए अच्च्चे से पत बाल दें ऑनी में कि शीयोजी पक दाख भी रही है अब मैं यहां पे थोड़ा सा प्रिश्टन डाल देती हूं और इसको अब मैं कुक होने के लिए रख देती हूं साइड में कम से कम बायां से दस मिनट के लिए आप देखिए सामबर हमारा अच्छे से पके रेडी हो चुका है आप इसको यहां पे टेक्शर भी देख सकते हैं बहुत ही जादा टेस्टी आया है बहुत ही जादा सिंपल मैंने इसको बनानी कोशिश की है अब चलिए अब मैं आपे इसको सर्फ करके ले लेती हूं अधिक उटर आई हो फ्रेंड्स आपको यह रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी अगर आपको यह रेसिपी थोड़ी सी भी एच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और मेरी चैनल को सब्स्क्राइब कर के लिए लिजेगा चलिए हम मिलते है ऐसी निव रेसि बगाइ